माधपुर नाम के गाउं में कई सालों से एक पुराना कुआ पड़ा हुआ था कोई गाउंवाला उस कुए के पास जाता ही नहीं था एक राद जग्गो और काली नाम के दो चोर उस कुए के पास से गुजर रहे थे ए उस तरफ मज्जा काली ने पूछा क्यों क्या हुआ उस कुए में भूत है अरे छोड काहे का भूत मैं जाके दिखाऊं क्या फिर काली उस कुए के पास चला गया ए चुड़ेल किनाती बाहर रिकल अरे कहां है तेरी भूतनी बुलाना बोलना आने को आरे मुझे क्या पता है गांवाले को बोलते सुना है इसलिए तुझको बोल दिया आरे लोग पागल हो गए है जो मन में आता है बोलते रहते है अचानक से काली को एक आईडिया सुझा उसने सोना से भरा हुआ अपने पोटले को कुए में डाल दिया अरे इतनी मुश्किल से तो चुराई थी कुए में कियो डाल दिया क्यों डाल दिया बाद में बताओगा तू भी अपना सोना कुए में डाल दे नहीं मैं नहीं डालूँगा ठीक है तेरी मर्जी वैसे तुने वो सोना अंदर डाली क्यों? कल तुझे पता चल जाएगा चल फिर वो दोनों वहां से निकल पड़े काली ने गाउवालों को समझा दिया कि उस पुराने कुए में सोना है और पूनम की रात को उसे निकाला जा सकता है फिर सारे गाउंवाले रात को ग्यारा बजे रसी और बकेट लेकर उस कुए के पास जा पहुँचे उनके साथ काली भी था उसने पहला बकेट डाला पहले से जो सोना अंदर पड़ा था वो उस बकेट के साथ बाहर आ गया ये देखकर सारे गाउं वाले हक्का बक्का रह गया। एक के बाद धड़ा धड़ उनने बकेट डालना शुरू कर दिया। सुबे तक बहुत प्रहत ने किया, पर सोना मिला नहीं। सुबे जब घर वापस आये, तो सारे घरों में चोरी हो चुका था। सारा गाउं सरपंच के पास जा पहुँचा, सरपंच ने काली को बुला भीजा। क्यों भई काली, सारा गाउं को उस कुए तक ले गया, कुएं से तो सोना निकला नहीं, पर इनके घर खाली हो गया। बात क्या है बता? अरे इनका जो सोना चोरी हुआ है उसके बारे में मुझे नहीं पता पर मुझे सपना आया था कि कुए में सोना मिलेगा मैंने बकेट डाली, मुझे सोना मिला क्या सपना आया था? नहा दो कर कुए के पास जाकर अगर बोलो कि कुवा मुझे सोना दे तो वो देगा ऐसा क्या? हाँ, भरोसा ना हो तो आज रात को आजमा लो सब को कहो कि बकेट के नीचे अपना नाम लिख दे और डाल दे सोना जरूर निकलेगा उस रात सारे गाओं वाले फिर से कुए के पास जा पहुँचे कुए को नमस्कार किया और अपना अपना बकेट डाल दिया जब बकेट बाहर खीचा तो सब को अपना घर से खोया हुआ सोना उन बक्तों में मिल गया आखिर में किशोर नाम का आदमी उस कुए के पास आ पहुँचा सारे चले गए हैं, बाहर आजा कुए के अंदर से रस्सी पकड़कर काली बाहर आ गया गाउ में सारी चोरिया काली नहीं किया था जब वो किशोर का घर पहुँचा, किशोर ने उसे देख कर कहा तो तेरा काम है, कुए में सोना है बता कर गाउवालों को वहाँ भेज कर, चोरिया कर रहा है मुझे माफ कर दो, फिर कभी नहीं करूंगा ठीक है, तो जैसा मैं कहता हूँ कर तो बताओ मालिक तुने लोगों को जो बताया ना, कल रात उसे तुझे सच करके दिखाना होगा सब का सोना उनका बकेट में डालना होगा ठीक है मालिक जैसा तुमने कहा था मैंने कर दिया, अब तो मुझे जाने दो जाने दूंगा, पर याद रखना इस पूरी कहानी को मैंने मोबाइल में रेकॉर्ड कर लिया है कहीं गाउं में चोरी हो गया ना, तो बेटा तु जेल जाके बैड़ जाएगा तो आज से देखना कि गाउं में कोई चोरी ना हो पाए ये सुनकर काली फस गया और दंग रहे गया राजू सिटी में बस कंड़क्टर का नौकरी किया करता था एक दिन वो अपना दोस्त हरी के साथ एक चाए के दुकान पे चाए पी रहा था और बाते कर रहा था अरे क्यों भई, इतना डल क्यों दिख रहा है क्या बताओ यार, मैं तो खुद पर ही गुसा हो रहा हूँ क्यों, क्या हो गया अरे कुछ देर पहले लड़की देखने गया था यार अरे वा, तो क्या हुआ, लड़की पसंद आई तो खुद ही देख ले राजू लड़की देखने गया हुआ था और उसके सामने लड़की वाले सब बैठे थे अच्छा जरा लड़की को बुला देते तो हाँ लड़की तो आ ही जाएगी वैसे आप करते क्या हो आप मैं तो बस कंड़क्टर हु ना ओ ऐसे बता रहे हो जैसे तुम जिले के कलेक्टर हो कमाई कितनी होती है मैंने की सर तनखा पंदरा हजार की है अचा ठीक है हम सोच लेते हैं फिर फोन करेंगे अरे ये क्या सर अब तक तो लड़की को दिखाया नहीं अब सोच के बताओगे कह रहे हो हमने बोला ना फोन करेंगे अब चलिए कहकर उन्होंने इने घर से निकाल दिया ये हुआ था मुझे डर है कई मैं बिना शादी का ही रहना जाओ अरे डरता क्यों है इस साल नहीं तो अगले साल तेरी शादी होई ही जाएगी हाँ मैं भी यही सोच कर इतने सालों से रुका हुआ था अरे तीस साल की उमर हो गई है और देर हो जाएगी तो शादी करना ही बेकार है लग रहा है मुझे ऐसा कुछ नहीं होगा तु डर मत वैसे तुझे लड़की क्यों नहीं दे रहे है मैं भी नहीं समझ पा रहा हूँ यार जहाँ जाता हूँ पूछते है तुझ क्या करता है वो तो हर कोई पूछता है मैं बताता हूँ कि कंड़क्टर हूँ हाँ ये कहते ही कहते हैं कि फोन करके बता देंगे बस फिर कोई फोन भी नहीं आता ये बात है, तु कंड़क्टर है, तीरा तंखा कम है, वो डर जाते हैं कि बीबी बच्चों को किस तरह पा लेगा अरे यार मेरा तंखा तो 15,000 है, पर मैं कितना कमाता हूं ये तो वो नहीं जानते न कितना कमाता है तु यार किसी से बोलना मत मैं महिने का कम से कम पचास अजार रुपए कमा लेता हूँ अरे ऐसे कैसे कमा लेता है हरी ये बोल रहा था इतने में राजु के पीछे बैठा हुआ सूरिया राजु के सामने आया ऐसा कैसा सर एक मामूली कंड़क्टर है ना आप महिने का इतना कैसे कमा लेते हो आप सच बोल रहा है ना सर तो बताईए हमारे रिष्टेदार की बेटी है उनसे आपका शादी करवा दूँगा अब इसी बात पे कायम रहिए बताऊंगा नहीं कल मेरे साथ चलिए सुबे से शाम तक मेरे साथ रहिएगा आप यहीं बैठिये और देखते रहिए मैं क्या करता हूँ ठीक है राजू टिकेट काटने निकल पड़ा ए टिकेट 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 सार एक बालदेपूर का दीजिए कहकर उसने टिकेट काटी और छुटे का टिकेट के पीछे लिखके दिया ए टिकेट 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 कन्ड़क्टर जी एक रामगड़ का दीजिए ये लो उसना फिर से टिकेट काटके दिया उस बस में एक औरर दो बच्चों के साथ जा रही थी उसके पास जाकर कहा जाना है आपको मुझे शहर जाना है कितने लोग हो दो हाफ और एक फूल से हाफ कोन है ये रहे मेरे बच्चे ये हाफ कहां के हो गया ये लो तीन फूल टिकेट दो सुरुपे दो कहकर उसने उसे टिकेट दे दिये और पैसे ले लिया इतने में बस रुख गई क्या हो गया बाहर देखो लगेज है राजू नीचे उत्रा और कहां जाना है शहर जा रहा हूँ बाबू सबजिया ले जाना है ये सब कौन ले जाएगा सर सर सुबे से खड़ा हूँ एक भी गाड़ी ने ले जा रहा है अब ले चलिया ना सर लगेज के आलग पैसे लगेंगे उपर चड़ालो ठीक है सर उसने बस पे लगेज रख दिया राजू ने लगेज के पैसे तो लिये पर टिकिट नहीं दिया वो हर एक का टिकिट काड़ता था पर छुट्टा टिकिट के पीछे लिखके देता था जब भी किसी का उतरने का स्टॉप आता था राजू बस की दूसरी छोर जाके खड़ा हो जाता था और कोई पैसेंजर उसे बुलाने हाथ उटाता को उसे अंधेका करता अगर उसे पुकारता अंसुना करके दूसरों के पीछे चुप जाता उतरने वाला इतनी भीड के बीच उस तक पहुँच नहीं पाता वो पैसे छोड़के उतरके निकल जाता ऐसे ज़्यादातर लोगों के साथ वो करता था शाम को जब वापस डिपो पहुँचा देखा सर हाँ देखा बाच्ची चली रहा था इतने में एक और आदमी वहाँ आया और उसने राजु को एक पेपर दिया ये क्या है? सोचकर उसने पेपर खोल के पढ़ना शुरू किया पैसेंजर को छुट्टा वापस ना करना और लगेज के पैसे लेकर टिकिट ना काटने के जुरुम में हम तुम्हें एक साल के लिए सस्पेंट कर रहे हैं हाँ? आप कौन हो सर? मैं टिकिट चेकिंग आफसर हूँ तुम पे बहुत सारे कंप्लेंट आये थे ना तुम्हें रंगे हाथों पकड़ने के लिए मैंने ऐसा किया था हाँ? गलती हो गई सर फिर कभी ऐसा ने करूंगा सर मुझे माफ कर दीजे सर कहकर वो वहाँ से चले गए राजु को अपने गलतियां समझाई वो बड़ा दुखी मन लेकर अपना घर वापस चलाए ऐसे ही ग्यानवर्द कहानियों के साथ हम फिर मिलेंगे